ओम्चरी गनेशाय नमदोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोला मई मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन जीजों से इनको फाइदा होगा किन जीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया गलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कौशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकरती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हेतू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूरती होगी जैदोस्तो साती सात आज आपके लिए दूर की यात्राएं भी होगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होगी और उनके दोरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साथे साथ आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लेशनल कमपनियों में कार रह करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांचाओं के आज पूर्ण होने की संभावना है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती है भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा है अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल है साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके पेड़नाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिलचस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावनाय उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तो किसी भी प्रकार के वित्ते निवेस के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस चेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो साथि साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश रकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़ें जैंदोस्तो आफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चो लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तो साथ साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनेको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हाँ दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भ दोस्तो घर में के गिरहों की यूती आपके स्वास्त को प्रभावित कर सकती हैं इसलिए एक नियमित और अच्छी दिंचरिया का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान पन ध्यान दें और साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप र भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाए और भगवान बजरंग बली जी को आप गुड़ और चने का प्रशाद अवस्चे चड़ाएं और साती सात वहीं बैटकर हनमान चालिसा का भी एक बार पाठ आप बहुती सच्चे मन से बहुती स्रदभाव से अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को बनने लगेंगे दोस्तों भगवान बजरंग बली का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद